Hi everyone, welcome to JrTutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel JR Tutorials में। देखो दोस्तों, सबसे पहली बात आप सभी जानते होंगे कि जैसे ही हमने डिजिटल बोर्ड लाया, आप सभी का जो डिमांड था कि सर आप हमारे 10th standard के लिए नए नए वीडियोस रिकॉर्ड करो, और जैसा मैंने आपसे भी वादा किया था कि हम हमारे व्हाइट बोर्ड के जो वीडियोस ऑलरेडी प्रेजेंट है, पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करके रखा है, सब वीडियोस लगभग मोर देन 2000 वीडियोस ऑलरेडी हमने जो व्हाइट बोर्ड पे बनाए थे, लेकिन फिर भी हम आपके लिए जब डिजिटल बोर्ड आ जाएगा तो 10th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का और मैथ्स सब्जेक्ट का हम आपके लिए नए वीडियोस रिकॉर्ड करेंगे और अपलोड करेंगे। ठीक है, तो वो वादा दोस्तों ऑलरेडी मैं निभा चुका हूं और ऑलरेडी हमने मैथमेटिक्स का जो पहला पार्ट है यानी एल्जेब्रा सब्जेक्ट का चैप्टर पहला शुरू कर दिया है और ऑलरेडी 5 से 6 लेक्चर्स हमने बना दिए हैं, साइमल्टेनियसली वो वीडियोस आते रहेंगे। और साथ ही में आज से हम इंतजार जो आपका था वो पूरा करने जा रहे हैं और आज से आप लोगों का साइंस का लेक्चर वीडियोस भी शुरुआत हो रहा है दोस्तों। तो आप देख सकते हो साइंस सब्जेक्ट का जो पहला पार्ट है 10th science 1 का पहला चैप्टर जिसका नाम है gravitation, one of the most important physical chapter, इसकी शुरुआत करेंगे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं लेक्चर नंबर 1। अब ये जो चैप्टर है one of the most beautiful chapter है पूरे, अ, हम बात करें साइंस के अंदर, क्योंकि देखो जो हम 10th में आते हैं तो हमें बहुत सारी चीजें नई नई सोचनी पड़ती है कि यार 9th में हमने क्या क्या पढ़ा है, लॉज ऑफ मोशन पढ़ा, ऐसे कई सारी चीजें पढ़ी। तो 10th उसका एडवांस वर्जन है और 10th में आपको ये सब चीज सोचना पड़ता है कि किस प्रकार ये gravitation वाकई में काम करता है। तो एक एक चीज बारीकी से बताऊंगा, ध्यान से देखना, अच्छे तरीके से समझ में आएगा। और वैसे पूरा वीडियोस ऑलरेडी हमने व्हाइट बोर्ड पे भी बनाए हैं, तो वो वीडियोस भी देखते रहना, कंटिन्यूअसली प्यार देते रहना। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे gravitation की। तो सबसे पहले ये जो वर्ड लिखा हुआ है gravitation, इसका मतलब है क्या? देखो gravitation में ना एक वर्ड छुपा हुआ है जिसको हम लोग प्यार से बोलते हैं दोस्तों ग्रेविटी। क्या बोलते हैं दोस्तों? ग्रेविटी। अब आप ये ना ये वर्ड ग्रेविटी जो है बहुत अच्छी तरीके से सुना होगा। आपने कभी भी कोई चीज सुना है कि कोई भी चीज को अगर हम ऊपर फेंकें, ठीक है, तो वो क्या होती है, घूम फिर के नीचे आ जाती है। आप ट्राई करके देख लो, ये मेरे पास मार्कर है, मैं क्या करता हूं इसको ऊपर की तरफ फेंकता हूं, ये घूम फिर के क्या आया, मेरे हाथ में नीचे आया, फिर से ऊपर फेंका, देखो ये नीचे आया, मैंने कैच कर लिया। यानी कि कोई भी चीज दुनिया में कोई भी चीज अगर वो ऊपर जा रहा है अगेंस्ट the gravity, तो वो नीचे जब आएगा पृथ्वी की तरफ, हमारे जमीन की तरफ, अर्थ की तरफ, तो वो अर्थ उसको खींच रहा होगा। एंड वो क्यों खींच रहा होगा? क्योंकि उसके ऊपर एक फोर्स लग रहा है और वही फोर्स क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। वो फोर्स को हम क्या कहते हैं दोस्तों, ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते हैं। ये एक साधारण सा एक्सप्लेनेशन था, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस चीज की शुरुआत हुई कैसे। सभी लोग सोचते होंगे कि यार ये जो ग्रेविटी है, gravitation है, दुनिया भर के न्यूमेरिकल्स है, फॉर्मूला, इसकी शुरुआत कैसे हुई, करेक्ट है। तो सभी लोग ये सोचते होंगे। तो ये आप एक चीज जानते होंगे कि हमारे जो महान साइंटिस्ट थे, ठीक है, कौन है महान साइंटिस्ट हमारे, बहुत ही फेमस नाम है उनका, सर आइजैक न्यूटन।
ठीक है, आइजैक न्यूटन बाबा, न्यूटन बाबा हम लोग बोलते हैं प्यार से, हमारे सर भी तो न्यूटन बाबा बोलते हैं, न्यूटन बाबा आ गया, गूगल बाबा, न्यूटन बाबा, ऐसे वर्ड यूज करते थे, तो हम भी न्यूटन बाबा बोलेंगे। तो जो हमारे न्यूटन अंकल थे, न्यूटन बाबा थे, वो एक दिन मस्त पे की किस पे बैठे थे, पेड़ के नीचे बैठे थे, आराम कर रहे थे, एप्पल का पेड़ था। और ये स्टोरी है, हाँ ये मैंने नहीं बनाई है, ये स्टोरी चलती आ रही है, लेकिन वाकई में ये स्टोरी सच है कि नहीं वी डोंट नो। ये according to some rumours, according to some books वगैरह हम लोग ने ये सब चीज सुना है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि रियल में कभी वो बैठे नहीं थे, ठीक है ना। लेकिन एक स्टोरी आप लोग समझ लो, आपके लिए अच्छा रहेगा। क्या था स्टोरी कि यार एक पेड़ था एप्पल का, उसके नीचे वो न्यूटन एक दिन आराम कर रहे थे, दोपहर का टाइम था। अब वो आराम करते करते क्या हुआ, वो पेड़ जो था, ठीक है ना, यहाँ पे मैं ड्रॉ और करने की कोशिश करूंगा, वैसे मेरा डायग्राम बहुत खराब है, तो समझ लो कि ये आपका पेड़ था और यहाँ पे जो है जमीन है, ठीक है, यहाँ पे जो न्यूटन है वो यहाँ पे आराम कर रहे हैं, ठीक है, न्यूटन यहाँ पे आराम कर रहे हैं। तो यहां से सडनली क्या हुआ ना, एक जो एप्पल था ना वो सडनली यहां से टूट के क्या हो गया, नीचे गिरा, और ये लगभग नीचे गिरा इसके सामने, मतलब न्यूटन जो बैठा था उसके सामने। कुछ लोग बोलते हैं उसके सर पे गिरा, अरे सर पे गिरा होता तो बेचारे को चोट लग गई होती ना, पागल वेगल हो जाता, इतना थियरी नहीं बनाता बैठ के। <laughs> न्यूटन के साइड में गिरा, ऐसा थियरी माना जाता है कि एप्पल जो टूटा और वो टूट के कहां गिरा, जमीन के ऊपर उसके सामने गिर गया। अब न्यूटन ने देखा, अरे यार वो एप्पल पेड़ के ऊपर से टूट रहा है एंड वो टूट के सीधा जमीन पे गिरा। तो उसके दिमाग में एक फंडा आया, क्या फंडा है, जैसे हम लोग होते हैं ना, एक इंसान के अंदर क्यूरियोसिटी होता है, we are the smartest animal, हम सब एनिमल्स ही है, human beings is also animal, लेकिन हम लोग सोचते हैं कि ये चीज हो रहा है तो क्यों हो रहा है। तो वैसे न्यूटन ने सोचा, क्या सोचा कि यार ये जो एप्पल है, ये जो पेड़ के ऊपर से जब टूटा तो ये ऊपर क्यों नहीं गया, ये नीचे ही क्यों आया, ये साला मेरे जमीन के नीचे आके क्यों गिरा, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। तो यार वो बेचारा ना टेंशन में आ गया, ठीक है, वो बेचारा टेंशन में आ गया कि यार ये हो क्यों रहा है, करेक्ट है। तो वो यहां पे क्या हो गया, यहां पे क्या हो गया, उसकी क्यूरियोसिटी डेवलप हो गई, ठीक है। क्यूरियोसिटी क्या डेवलप हो गई, अरे यार अब हम क्या कर सकते हैं, ठीक है ना, क्यूरियोसिटी क्या डेवलप हो गई, अरे हम अभी क्या कर सकते हैं, क्या सोचूं। तो उसने सोचा कि ऐसी क्या और ऐसी कौन सी चीज है जो उस एप्पल को हमें जमीन के ऊपर खींची, जमीन के, जमीन ने उसको खींचा, ऐसा क्या चीज है। तब उसने खोजबीज करना चालू किया, उसने साइंस की स्टडीज की एंड बहुत सारी ऐसे थियोरेटिकल चीजें एक्सप्लेन करने के बाद, स्टडी करने के बाद, प्रैक्टिकल करने के बाद उसको रियलाइज हुआ कि यार ये जो चीज हो रहा है ना वो ग्रेविटी की वजह से हो रहा है। किसकी वजह से हो रहा है दोस्तों, ग्रेविटी की वजह से हो रहा है। और इसीलिए उस चीज का उसने नाम रख दिया gravitation, जो आज के दिन में हमें पढ़ना पड़ रहा है और पढ़ाना पड़ रहा है। देखो अभी सर के ऊपर एप्पल नहीं खरबूज गिरा होता तो बेचारा न्यूटन तो खत्म हो जाता उधर ही, <laughs> थियरी बनती ही नहीं। लेकिन क्या होता है कि यहाँ पे हमें पढ़ना है ऑब्वियसली यार, तो इनकी रिस्पेक्ट करेंगे, क्योंकि ये नहीं होते तो आज हमें न्यूटन, माफ कीजिएगा जो gravitation है उनके बारे में शायद बहुत कम पता होता या फिर ना के बराबर पता होता। तो ये इनका क्या था, एक तरीके से डिस्कवरी बोल सकते हो, इन्वेंशन था। तो इन्होंने काफी ज्यादा दिमाग लगाया और हमेशा एक चीज फोकस किया कि जब भी, भी कोई ऑब्जेक्ट जब ऊपर जाता है और ऊपर जाता है तो एक सडन फॉल भी दिखाता है, एंड ये जो सडन फॉल दिखा रहा है इट इज Because of the gravity. किसके वजह से हो पा रहा है? It is because of the gravity. And gravity का एक वैल्यू होता है जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे जैसे जैसे चैप्टर्स में हम आगे बढ़ेंगे ना। ये तो आज हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर होगा, पहला लेक्चर इंट्रोडक्टरी, जिसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, सेंट्रीपिटल फोर्स वगैरह पढ़ेंगे, kepler laws भी पढ़ेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए पूछा जाता है वो सभी पढ़ेंगे, लेकिन पहले इंट्रोडक्शन वगैरह अच्छे से समझ लो, ठीक है। तो ये हो गया किसके बारे में बात, न्यूटन के बारे में और एप्पल के बारे में बात कि ग्रेविटी होता क्या है, gravitation क्या होता है बेसिक तौर पर, ठीक है। अब यहां पे उसने सोचा कि यार ये जो एप्पल जब नीचे गिरा तो मैं ऐसा क्या दिमाग लगाऊं, तो उसने सोचा कि कहीं ना कहीं ये जो एप्पल जब नीचे गिर रहा है मतलब हमारा जो पृथ्वी है ये क्या है हमारा, ये हमारा अर्थ है, तो अर्थ के पास कुछ तो ऐसा पावर है, कुछ तो ऐसा फोर्स है। तो उसने ये जो फोर्स था उसका नाम क्या रख दिया, उसने वो फोर्स का नाम रख दिया जीएफ। आप बोलोगे जीएफ रख दिया, जीएफ, लेकिन जीएफ मतलब वो जीएफ नहीं है जो आप लोग सोच रहे हैं। यहां पे जीएफ का मतलब क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स, यानी उसने वो फोर्स को एक नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया कि ये भैया क्या रहेंगे, जीएफ यानी ग्रेविटेशनल फोर्स। तो यार हम साइंस के स्टूडेंट है, करेक्ट है, हमारे लिए जीएफ कोई नहीं है, <laughs> हमारे लिए जीएफ ये है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये हमारे लिए क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो वो जो फोर्स होता है जो जमीन की तरफ से खींचा चला आता है वो होता है हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स। एंड दुनिया में जितनी भी चीजें हैं जो अट्रैक्टेड है टुवर्ड्स द अर्थ, हमारे सेंटर ऑफ द अर्थ से अट्रैक्टेड है, क्योंकि आप एक चीज समझते होंगे और शायद जानते भी होंगे कि हमारा जो पृथ्वी है दोस्तों, हमारा जो पृथ्वी है वो गोल है, लेकिन ये भी मिथ है, ये आपको बता दूं, बहुत कम लोग जानते होंगे कि हमारा पृथ्वी गोल नहीं है, हमारा पृथ्वी जियोइड है। जियोइड का मतलब क्या होता है, कहीं पे खड्डा है तो कहीं पे बड़ा भी है, मतलब इस प्रकार से है, ऐसा इस प्रकार की समझ लो पृथ्वी है। अब ये पृथ्वी के ऊपर हमने जो इंसान लोग है ना, बहुत सारी चीजें की है, ऐसा ऊंची ऊंची बिल्डिंग बना दी है, यहाँ पे इस प्रकार से बिल्डिंग है, यहाँ पे इंसान है, यहाँ पे कोई कंट्री है, ऐसा बिल्डिंग है, यहाँ पे कोई लटका पड़ा है, यहाँ पे कोई लटका पड़ा है, यहाँ पे कोई, मतलब पूरे दुनिया में कहीं ना कहीं हम लोग पूरा अपना दबदबा बना के रखे हैं। लेकिन हम लोग गिरते क्यों नहीं? आपने सोचा है कि हम पृथ्वी के अभी इस वक्त आप जो खड़े हो, कभी इमेजिन करो आप जब इस वक्त खड़े हो, ये पृथ्वी के ऊपर हो कि नीचे हो? सोचा है कभी कि आप पृथ्वी के ऊपर आपका घर है कि पृथ्वी के नीचे आपका घर है, कि यहाँ पे साइड में आपका घर है कि यहाँ पे आपका घर है? कभी सोचा है? इमेजिन करो, एक्चुअल में हमारा पृथ्वी गोल है ना, ठीक है, बात पृथ्वी तो गोल है, तो हम कहीं ना कहीं अर्थ से चिपके हुए हैं because of the gravitational force, ठीक है। लेकिन हम गिरते क्यों नहीं है? बिकॉज हमारा अर्थ देखने में गोल है, लेकिन एक्चुअल में it is a geoid shape, and geoid shape. और हमारा पृथ्वी पहली बात तो इतना विशाल है, इतना बड़ा है कि ये कभी गोल नहीं होता, क्योंकि आप बॉल को इमेजिन कर लो वो स्पीयर होता है, तो स्पीयर जो बॉल होता है ना उसके एंड पे आप कोई चीज रखोगे, यानी कि यहां पे कोई चीज रखोगे तो वो धड़ाम से गिर जाएगा, भले ही ग्रेविटी क्यों ना काम करे। लेकिन हमारा पृथ्वी इतना बड़ा है और इतना पावरफुल ग्रेविटेशनल फोर्स वहां पे अप्लाई होता है, तो कोई चीज गिरता नहीं है। कहां गिरेगा? स्पेस में गिरेगा? नहीं यार, पृथ्वी तो है, तो कोई चीज गिरा नहीं है। यहां पे भी यहां पे भी रहने वाले लोग के लिए ये आसमान है, यहां पे रहने वाले के लिए ये आसमान है, यहां पे रहने वाले लोग के लिए ये आसमान है, और यहां पे रहने वाले ये आसमान है। तो मतलब जितने भी दुनिया में लोग होते हैं सबके लिए पृथ्वी फ्लैट है। हम जब देखते हैं ना पृथ्वी को तो ये चपटा है, मतलब फ्लैट है, कोई एक टू डी है, थ्री डी नहीं है कि हम लोग गोल पृथ्वी और आगे आगे चल के जाएंगे वो पृथ्वी खत्म हो जाएगा, गिर जाएंगे स्पेस के अंदर, ऐसा नहीं है बाबा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारी पृथ्वी फ्लैट है, लेकिन एक्चुअल में वो जियोइड शेप है, यानी गोल शेप है। एंड हम जो भी लोग हैं, बिल्डिंग्स है, बड़े बड़े स्काई स्क्रैपर्स है, ब्रिजेस है, रेलवे है, एरोप्लेन है, ये सभी चीज एक्चुअल में क्या है, एक फ्लैट सरफेस के ऊपर चलते हैं और ये सभी चीज ग्राउंडेड है, पृथ्वी से कनेक्टेड है because of the force called as the gravitational force. And उस चीज को हम लोग ग्रेविटी भी बोलते हैं। ग्रेविटी नहीं सबको खींच के रखा हुआ है, हम चल रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, हमारा जमीन हमसे जुड़ा हुआ है बिकॉज ऑफ द ग्रेविटी, ये आपको याद रखना है। और ये सभी चीज का जो एक्सप्लेनेशन है, जो कॉन्सेप्ट है, वो किसने दिया था? ये न्यूटन भाई साहब ने दिया था, न्यूटन बाबा ने दिया था, ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है, समझ में आ गया? ये था हमारा सबसे पहला टॉपिक इस चैप्टर के बारे में, gravitation के बारे में, न्यूटन के बारे में। बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज जो इस चैप्टर में से नहीं है लेकिन फिर भी आपको जानना जरूरी है, जो मैंने आपको बताने की कोशिश की है, कंसेप्चुअल नॉलेज आपको देने की कोशिश की है। क्लियर है, समझ में आ गया? अब थोड़ा सा आगे बढ़ जाता है। अब इसमें से एक चीज और पढ़ना है हम लोग को, क्या पढ़ना है, थोड़ा सा ध्यान देना, थोड़ा सा ध्यान देना। एक टॉपिक है जिसका नाम है फोर्स एंड मोशन, ठीक है, फोर्स एंड मोशन, ये बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है। अब ये जो टॉपिक है ना फोर्स एंड मोशन, ये आपने भले ही एट्थ या नाइन्थ में पढ़ा होगा, लेकिन शायद बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो भूल गए होंगे, लेकिन आपको मैं याद दिलाऊंगा। अब फोर्स, फोर्स का मतलब क्या होता है? ताकत, ठीक है ना। फोर्स का मतलब क्या होता है? ताकत। अब आप बोलोगे सर एनर्जी का मतलब है तो ताकत होता है, वो एनर्जी का मतलब ताकत होता है, लेकिन फोर्स का मतलब क्या होता है कि जब भी हम लोग एक पर्टिकुलर वस्तु के ऊपर जब कोई ताकत अप्लाई करते हैं बाहर से, तो वो होता है फोर्स। जैसे कि अगर मुझे यहां पे लिखना है तो मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, मेरे मार्कर से एक फोर्स अप्लाई कर रहा हूं। अगर मैं एकदम छुई मुई जैसा बन गया, मैंने कुछ टच ही नहीं किया, कुछ ताकत ही नहीं लगा रहा हूं, देखो कुछ लिख पा रहा हूं क्या अच्छे से, कुछ अच्छे से लिख पा रहा हूं, लेकिन मैं अगर कुछ ताकत अप्लाई कर रहा हूं तो यहां पे मैं लिख पा रहा हूं प्रॉपर तरीके से। तो we have to apply some force, some ताकत अप्लाई करना पड़ता है, तभी जाके वो चीज पॉसिबल होगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? तो यहां पे वो फोर्स जो है ना, वो यहां पे हमें क्या बताता है कि दुनिया में जितने भी प्रकार के चीज होते हैं, चाहे ऑब्जेक्ट हो, चाहे कोई भी प्लैनेट्स हो, सन हो, तो ये सब के पीछे कहीं ना कहीं एक कोई ताकत लग रही है। जैसे मैंने बोला कि ये मार्कर ऊपर गया लेकिन घूम फिर के नीचे आया, जब नीचे आया तो एक ताकत लग रही है उसके ऊपर। कौन सी ताकत लग रही है? ग्रेविटी की। जो ग्रेविटी उसको खींच रहा है, पुलिंग एक्शन हो रहा है, that is known as the some force and we call it as the gravitational force, बराबर है ना, उसको ग्रेविटेशनल फोर्स भी बोलते हैं, ठीक है। और दूसरा होता है मोशन। तो फोर्स तो आपको समझ में आ गया कि क्या है फोर्स, यानी कि it is nothing but the energy, force is nothing but the energy जो हमें एक्सटर्नल तरीके से अप्लाई कर रहा है। लेकिन एक होता है मोशन। मुझे एक बात बताओ, मोशन आपने कब पढ़ा था? एक चैप्टर था शायद नाइन्थ में, laws of motion. There are so many laws of motion by the way, ठीक है ना। जो न्यूटन थे, ठीक है ना, उसने बहुत सारे लॉ बनाए थे, तीन law of motion, three law of motion, याद है कि नहीं आपको? उसमें से तीसरा लॉ फेवरेट वाला, तो every action there is equal and opposite reaction, बहुत फेवरेट है, मारो अपने आप को दीवार पे, वो जितना जोर से मारोगे उतना जोर से हाथ पे लगेगा, करेक्ट है, करना मत यार घर पे, ठीक है। तो ये जो मोशन बाबा है, यानी मोशन जो है वो क्या होता है? तो बेसिक तौर पे कोई भी एक वस्तु अगर एक जगह पे है, समझ लो कि ये मेरा एक जमीन है, उसके ऊपर मैंने कोई एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये मेरा कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, वो ऑब्जेक्ट के ऊपर अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं, ताकत अप्लाई कर रहा हूं। यहां से एक आदमी है जो उसको धक्का मार रहा है, यहां पे वो आदमी क्या कर रहा है, इस चीज को धक्का मार रहा है। अब वो आदमी जब धक्का मार रहा है जोर से, तो ये जो ऑब्जेक्ट है ना, ये जो ऑब्जेक्ट है ना, ये क्या होगा, थोड़ा सा मूव करेगा। समझ लो पहले यहां था, अब मूव करते करते यहां पे आ गया, मूव करते करते यहां पे आ गया, हो सकता है फिर मूव करते करते यहां पे आ जाएगा। इसका मतलब ये आदमी ने अपना ताकत लगाया, पुशिंग एक्शन, पुश कर रहा है, मतलब अपने अंदर का एनर्जी लगा रहा है, एंड वो एनर्जी लगाने की वजह से ये जो डब्बा है या फिर जो भी बॉक्स था वो मूव हो रहा है। तो ये जो मूव हुआ तो क्या हुआ, इसके अंदर क्या आया, वो उसके अंदर आया दोस्तों मोशन। क्या आ गया, मोशन आ गया। पहले क्या था, जब ये आदमी नहीं था, समझ लो ये आदमी को यहां से मैं हटा दूं, ठीक है ना, यहां से मैं इस आदमी को हटा देता हूं, भाई तकलीफ दे रहा है। अब या, यहां पे कोई आदमी दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, मतलब कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो क्या ये ऑब्जेक्ट हिलेगा क्या? जैसे बेस्ट एग्जांपल है, यहां पे मेरे पास हाथ है, ये हाथ के ऊपर मैंने चुपचाप ये मार्कर रख दिया, ये मार्कर बिल्कुल नहीं हिलेगा, ये मार्कर बिल्कुल नहीं लगेगा, सॉरी ये मार्कर बिल्कुल नहीं हिलेगा। क्यों? क्योंकि मैंने इसके ऊपर कोई ताकत नहीं लगाई, कोई फोर्स नहीं लगाया, बस इसका एक खुद का एक फोर्स लग रहा है जो कि ग्रेविटी इसको खींच रही है, जिसके लिए वो हाथ के ऊपर चिपका हुआ है। एक रिजिड बॉडी, एक रिजिड बॉडी मतलब एक, एक ठोस चीज, एक मजबूत चीज के ऊपर वो टिका हुआ है। लेकिन जैसे ही मैं इसके ऊपर क्या कर दूं दोस्तों, थोड़ा ताकत लगा दूं, जैसे मैंने यहां पे लगाया इसके पास, ये आदमी आ गया फिर से, अब ये आदमी क्या करेगा, इसको ताकत लगाएगा, तो मैंने क्या कर दिया, समझ लो ताकत लगा, ताकत कुछ भी हो सकता है, देखो मैंने ताकत लगाया, तो ताकत लगाने की वजह से जो मार्कर था वो हिल गया, देखो हिल गया, तो जब वो ताकत लगाए तभी हिला, मतलब इसका मतलब क्या है, जो हमारा न्यूटन लॉ ऑफ मोशन पहला वाला क्या बोलता है, ठीक है, कि every body remain at its rest position unless and until an external unbalanced force is applied on it. इसका मतलब क्या है कि वो ऑब्जेक्ट, दुनिया में कोई भी ऑब्जेक्ट अपने जगह से नहीं हिलेगा जब तक उसके ऊपर कोई बाहर से ताकत ना लगे, कोई फोर्स ना लगे। तो ये भी, इसका भी यही हाल था, जब वो आदमी नहीं था, जब वो आदमी नहीं था तो ये हिलेगा नहीं, लेकिन जब वो आदमी आ जाएगा तब वो बॉक्स हिलेगा। और यही हमारा न्यूटन लॉ ऑफ मोशन भी है जो हमने नाइन्थ में पढ़ा है, अगर आपको याद होगा तो बहुत अच्छी बात है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना। इसीलिए दुनिया में जितनी भी चीजें, चाहे हमारा खुद का पृथ्वी है, आपको पता है ना पृथ्वी हमारा सन के चक्कर काटता है, it is all because of the gravitational force, वो चक्कर काटता है, समझ में आ रहा है? तो ये आपको ध्यान में रखना है, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि जो बेसिक कॉन्सेप्ट था ये आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, जो कि है हमारा circular motion and centripetal force. बारी बारी से इसको एक्सप्लेन करेंगे, बहुत ब्यूटीफुल चैप्टर है पहली बात तो ये यार। और जो बच्चा ना साइंस लेने वाला है आगे जाके, मतलब इलेवेंथ स्टैंडर्ड में साइंस पढ़ने वाला है और फिजिक्स खासकर पढ़ने वाला है ना, उसको ये चैप्टर में तो बिल्कुल इंटरेस्ट लेना चाहिए। वैसे बाय द वे हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड भी चालू कर दिया है, अगर आपके दोस्त लोग होंगे उनको इन्फॉर्म कर देना कि हमारे चैनल पे इलेवन ट्वेल्थ सब आने वाला है और आ रहा है अच्छे तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले टॉपिक की यहाँ पे, जो कि है, माफ करना, सर्कुलर मोशन। तो सर्कुलर मोशन के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे। देखो अब ये जो वर्ड है सर्कुलर मोशन, मोशन आपने पढ़ लिया, अभी मैंने आपको बताया ये मोशन वर्ड का मीनिंग बता दिया। मोशन मतलब क्या होता है, मूवमेंट, हिलना because of some external force. लेकिन ये सर्कुलर क्या होता है, सर्कल मतलब सर्कुलर गोल घूमेगा। तो समझ लो कि कोई एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जो सर्कुलर पैटर्न फॉलो कर रहा है, मतलब कोई एक ऐसा यहाँ पे एक व्यक्ति है, एक यहाँ पे एक इंसान है जो यहाँ से उसने भागना शुरू किया, भागना शुरू किया, भागना शुरू किया, यहाँ से उसने भागा, एक ग्राउंड का चक्कर काट के वापस आ गया। जैसे होता है ना, हम लोग को पनिशमेंट मिलता था, हम लोग जब स्कूल में थे, हम लेट जब पहुँचते थे, पाँच मिनट भी आप लेट हो गए तो पूरा एक ग्राउंड का चक्कर काटो, दस मिनट लेट हो गए दो चक्कर, पंद्रह मिनट तीन चक्कर, ऐसा हम लोग का चक्कर काटना होता था। हम लोग स्कूल में हमारे दसवीं तक ऐसे ही था। तो समझ लो एक बंदा है यहाँ पे है, अब उसने यहाँ से चक्कर काटना शुरू किया, चक्कर काटना शुरू किया, यहाँ पे भागा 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 भागा, तो वो इंसान भाग रहा है, मतलब वो क्या है, मोशन में है, वो रुका हुआ नहीं है, वो स्टेशनरी नहीं है, लेकिन वो भाग रहा है, वो क्या है, मोशन कर रहा है, ठीक है। लेकिन वो मोशन कैसा कर रहा है, क्या वो स्ट्रेट मोशन कर रहा है, क्या वो सर्कुलर पैटर्न में मोशन कर रहा है? तो if any object is in motion, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में है लेकिन वो एक सर्कुलर रास्ता चूज करता है, सर्कल में भाग रहा है, सर्कल में चल रहा है, सर्कल में मूव हो रहा है, तो उस मोशन को हम लोग क्या बोलेंगे, उसको सिंपल सा लैंग्वेज में हम लोग बोलेंगे सर्कुलर मोशन। कितना साधारण सा टॉपिक है, आप ही बताओ, पूछता भी है कभी कभी डेफिनेशन एग्जाम में, ठीक है, what is circular motion, if any object is moving in a circular pattern, circular motion में, that is known as the circular motion. बहुत सिंपल सा फंडा है। अब दूसरा जो फंडा है यहाँ पे, जो हम यहाँ पे बताने की कोशिश करेंगे, क्या है हमारा centripetal force. Centripetal force, centripetal force का एक बेस्ट एग्जांपल है। समझ लो हमने बचपन में क्या किया था, या फिर एक एक आप कर सकते हो प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट, अगर आपको करना है तो कर सकते हो। समझ लो ना, आप क्या करो ना, एक रस्सी ले लो, धागा होता है ना धागा, एक रस्सी ले लो और वो रस्सी धागे के एंड पे, उसका जो एंड होता है उसके ऊपर एक पत्थर बाँध लो, या फिर कोई कोई थोड़ा सा मजबूत, थोड़ा वजन वाला थोड़ा सा चीज बाँध लो, और वो रस्सी को एंड पे पकड़ो। समझ में आ रहा है मैं कैसा बोल रहा हूं कि एक समझ लो आपके पास कोई एक पत्थर है, ये पत्थर को आप एक रस्सी से बाँध लो, ठीक है, और ये एंड पे आप पकड़ लो अपने हाथ से और इसको ऐसा गोल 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 घुमाओ, तो वो मोशन कौन सा कर रहा है, पहली बात बताओ, वो मोशन कौन सा कर रहा है, वो मोशन कर रहा है सर्कुलर मोशन, करेक्ट है। मेरे डांस करने के ऊपर मत जाओ, नहीं तो आप बोलोगे सर डांस कर रहे हैं, <laughs> डांस नहीं कर रहे बाबा। तो समझ लो कि मेरे पास एक धागा था, अब मैं उसको क्या कर रहा हूं, एक सर्कुलर मोशन अपने हाथों से क्रिएट कर रहा हूं, तो वो गोल गोल घूम रहा है। लेकिन जब वो गोल गोल घूमेगा, मतलब इस प्रकार से गोल गोल घूमेगा वो, ठीक है, मैंने यहाँ पे सेंटर से पकड़ा हुआ था इसको, और ये इस चीज को गोल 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 क्या कर रहा हूं मैं, घुमा रहा हूं, यहां से इसको मैं घुमा रहा हूं, यहां से वो गोल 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 कंटिन्यूअस घूमेगा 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 घूमेगा, इस प्रकार वो घूम रहा है। तो जितना वो घूमेगा दोस्तों, जितना वो गोल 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 घूमेगा, तो मतलब वो जो मोशन फॉलो कर रहा है वो तो पहली बात कौन सा फॉलो कर रहा है, वो फॉलो कर रहा है दोस्तों सर्कुलर मोशन, वो फॉलो कर रहा है सर्कुलर मोशन, ठीक है। लेकिन सर्कुलर मोशन जब फॉलो कर रहा है तो आप एक्चुअली जब इसको हाथों से घुमा रहे हो तो कहीं ना कहीं आप उसके ऊपर क्या अप्लाई कर रहे हो, एक फोर्स को अप्लाई कर रहे हो, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। आप उसके ऊपर क्या अप्लाई कर रहे हो, एक फोर्स को अप्लाई कर रहे हो। एंड जब भी आप उसके ऊपर एक कोई ताकत, एक फोर्स अप्लाई कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं इस जो ऑब्जेक्ट था, ये जो आपका पत्थर था जिसमें आपने रस्सी से बांधा था, उसके ऊपर भी एक ताकत आ जाएगी और वो गोल गोल घूम रहा है। लेकिन वो पूरी कोशिश करेगा कि उसका जो ताकत का जो मेन केंद्र बिंदु था, जो मेन सेंटर था, वो आपके हाथों में था। तो if any object is directed towards the centre of the circle, मतलब वो सर्कुलर मोशन तो फॉलो कर रहा है, लेकिन उसका जो डायरेक्शन है, जो उसका मेन फोर्स है, वो किसकी तरफ आ रहा है, वो सेंटर की तरफ से आ रहा है। तो समझ जाना कि वो जो फोर्स रहेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेंट्रीपीटल फोर्स।
क्या बोलेंगे दोस्तों? सेंट्रीपिटल फोर्स बोलेंगे। यानी proper definition point of view अगर मैं बात करूं, if any force is applied on it in on any object and it is directed towards the centre of the circle, ठीक है ना, अगर वो सेंटर ऑफ द सर्कल की तरफ डायरेक्ट होता है, ठीक है ना, the force acts on any object moving along a circular path, मतलब एक फोर्स कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर लग रहा है और वो सर्कुलर पाथ में घूम रहा है एंड उसका जो फोर्स है it is directed towards the centre of the circle, तो उस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों? सेंट्रीपिटल फोर्स बोलेंगे। बहुत ही ज्यादा साधारण सा इसका डेफिनेशन है। ये उम्मीद करता हूं ये दोनों टॉपिक जो इतना सिंपल था ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। क्लियर है? अब इसका डेफिनेशन जो होगा फटाफट से लर्न कर लेना, एकदम आपको चिंता करने की कोई परेशानी करने की बात नहीं है, हो जाएगा लर्न, ठीक है। देखो एग्जाम्स के लिए जैसे जैसे मैं पढ़ाता हूं, मैं मेरा काम क्या है, कंसेप्ट प्रोवाइड करना। यहां पे मैं जितना हो सके कंसेप्चुअल नॉलेज दूंगा, लेकिन लर्न करना it is your responsibility, to you have to learn. Already white board के वीडियोस मैंने पूरा कंप्लीट करा दिए हैं, पूरे दस के दस चैप्टर साइंस वन के, साइंस टू के दस चैप्टर्स, आप वहां से भी पढ़ सकते हो जाके। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट है कि आप पढ़ो, यहां से पढ़ो, डिजिटल बोर्ड वाले से पढ़ो या फिर व्हाइट बोर्ड वाले से वीडियो से पढ़ो, दोनों को कंपेयर करके पढ़ो, ज्यादा मजा आएगा। लेकिन जब कंसेप्ट आपका क्लियर हो रहा है तो उसके बाद थोड़ा सा उस टॉपिक को निकाल के याद करो, प्रैक्टिस करो, लर्न करो, एंड ऐसा कर लोगे ना तो डेफिनेटली आप लोग ना एकदम अंदर से ना इतना कंसेप्चुअल आपका नॉलेज क्लियर हो जाएगा ना, और प्लस आपके लर्निंग हैबिट से आप इतने स्ट्रांग हो जाओगे, डेफिनेटली आपके एग्जाम्स में आंख बंद करके आंसर लिखोगे, मतलब आंख बंद तो नहीं करोगे लेकिन फटाफट लिखोगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, हमारे आज के आखिरी टॉपिक के ऊपर जाते हैं। आ, क्या था हमारा टॉपिक? हाँ, केपलर्स लॉ। देखो आ गया हमारा अभी केपलर्स लॉ ऑफ मोशन, ठीक है। तो अब ये केपलर्स है क्या, पहली बात तो ये केपलर्स कौन है भाई? तो आपको याद होगा हमारा जब पहले मतलब हजारों साल पहले का जब जमाना था तो हम भी इंसान ही थे, मतलब हजार साल पहले भी हम इंसान थे, लेकिन जो हजार साल, सौ साल, पांच सौ साल, चार सौ साल, दो सौ साल पहले जितने भी लोग थे वो टाइम पे लोग थोड़ा ज्यादा सोचते थे आज के कंपैरिजन में। क्योंकि क्यों क्यों सोचते थे? पहली बात आप लोग खुद बताओ मुझे, क्यों सोचते होंगे ज्यादा? आज के डेट के लोग ज्यादा सोचते नहीं। आज के लोग सोचते हैं कि मैं सुबह उठ के क्या खाऊंगा, मैं सुबह उठ के क्या पहनूंगा, कैसे जाऊंगा, मैं स्कूल कैसे जाऊंगा, मैं जॉब कैसे करूंगा, मेरे को कितने पैसे कमाने हैं, मेरे फैमिली को क्या करना है, मैं उसको कैसे इंप्रेस करूंगा, ठीक है ना, या फिर करूंगी, ये समझ में आ रहा है। तो हम लोग ये सब चीज सोचते हैं। लेकिन अर्लियर डेज में 300-400 साल पहले की अगर मैं बात करूं, 200 साल पहले, 500 साल पहले की बात करूं, तो वो टाइम पे जो भी इंसान होते थे वो ये नहीं सोचते थे कि हमें क्या करना है पर्सनल लाइफ पे। वो ये सोचते थे कि वो चांद ऊपर है ना, वो चांद ऊपर क्यों है भाई, वो तारे ऐसे घूम रहे, आज इधर है कल उधर है, ऐसा क्यों है भाई, समझ में आ रहा है? तो उनका वो लेवल का क्रिटिकल थिंकिंग था। तो उस टाइम पे जो बहुत अच्छे अच्छे लोग थे जिनको हम साइंटिस्ट बोलते हैं, उन्होंने वैसा क्रिटिकल थिंकिंग किया, that's why they are the scientist, हम नहीं है, क्योंकि हम ऐसा सोचते ही नहीं है, हमें आवश्यकता नहीं पड़ी। बोलते हैं ना कि need is the mother of invention, एक कहावत है, need is the invention of mother of invention, correct है? क्योंकि अगर आपको कोई चीज की नीड है तो आप इसको इन्वेंट करोगे, ठीक है, लेकिन आपको जरूरत ही नहीं है आज के डेट में, क्या करना है, चांद है तो है, हमको क्या करना है भाई, करेक्ट है। तो हम उतना खोज नहीं करते। तो उस जमाने में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था केपलर भाई साहब, ठीक है। तो ये जो केपलर्स थे, ठीक है, जिनका पूरा नाम यहां पे मैं मेंशन करूं, जोहानेस केपलर, क्या नाम था इन भाई साहब का? इन भाई साहब का पूरा जो नाम था यहां पे मैं लिखूंगा जोहानेस, ठीक है, जोहानेस केपलर नाम के ये व्यक्ति थे। इन्होंने आसमान की तरफ देखा और उन्होंने देखा कि कैसे जो प्लैनेट्स होते हैं, ठीक है ना, जो प्लैनेट्स होते हैं, ये समझ लो ये प्लैनेट है आपका, ये दिख रहा है, ये जो प्लैनेट है कैसे अपना जो पोजीशन है वो चेंज करते रहते हैं। वो जो स्टार जिसको हम लोग बोलते हैं, दूर से हमको स्टार दिखाई देता है, वो कैसे अपना पोजीशन को चेंज करते रहते हैं। कभी देखा आपने, नोटिस किया है कि आज एक तारा वही तारा इधर दिख रहा है, कभी देखो वो तारा थोड़ा सा डिफरेंस नजर आएगा। वैसे हम लोग ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं, उसके लिए हम लोग को क्या लगता है, टेलीस्कोप लगता है, हमारे पास नहीं है। तो टेलीस्कोप जिनके पास था साइंटिस्ट लोग, वो लोग ऑब्जर्व करते थे और ये सब चीज वो लोग नोटिस करते थे कि भाई ये ये प्रॉब्लम है, चांसेस है। तो इसके लिए उन्होंने देखा, स्टडी किया और उन्होंने वो तारा और प्लैनेट्स और सन का देख देख के उन्होंने एक लॉ बनाया। क्या लॉ बनाया? केपलर्स के तीन लॉ बनाए। तो हम लोग क्या करेंगे, ये केपलर्स के तीन लॉ जो थे वो बारी बारी से पढ़ना। और यहाँ पे मैं मार्क कर रहा हूं दोस्तों कि बहुत ज्यादा आईएमपी है, वीआईएमपी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, इसको याद कर लेना, कैसे भी तीनों लॉ को एकदम याद कर लो, रट लो या फिर कुछ भी कर लो, ये एग्जाम में जरूर आता है। लेकिन पूरा कॉन्सेप्ट पहले समझ लो, कॉन्सेप्ट जो है वो समझ लो। सबसे पहले हम बात करेंगे केपलर्स का पहला लॉ, बारी बारी से मैं पूरा बताने वाला हूं। केपलर्स फर्स्ट लॉ, तीन लॉ है, पढ़ लेंगे फटाफट से। केपलर्स फर्स्ट लॉ क्या बोलता है? केपलर्स का पहला लॉ, केपलर्स का पहला लॉ बोलता है, definition point of view, the orbit of a planet is a ellipse with the sun at one end of the foci. क्या बोल रहा है देखो यहां पे, the orbit of a planet is ellipse with sun at one end of foci. क्या बोल रहा है, इसका मतलब क्या है, इसको थोड़ा समझो। वैसे पूरा प्रॉपर डेफिनेशन आपको बुक्स में मिल जाएगा, मैं वैसे भी ज्यादा लिखाता नहीं हूं, आप जानते ही हो, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे कुछ चीजें आपको प्रोवाइड करेंगे। क्या बोल रहा है केपलर्स पहला लॉ कि the orbit of a planet is a ellipse with the sun at one end of the foci. तो एक चीज आपने नोटिस किया कि हम ये सोचते थे कि जो हमारा पृथ्वी है, समझ लो ये आपका पृथ्वी है, ये प्लैनेट है आपका, दिख रहा है आपको, ये जो चीजें दिख रही है आपको, ये ये जो गोल दिख रहा है, ये समझ लो आपका क्या है, पृथ्वी एक गोल सा प्लैनेट है, अर्थ है। हम ये सोचते थे कि जो हमारा प्लैनेट है वो सन का जब चक्कर काटता है तो एकदम सर्कुलर काटता होगा, एकदम गोलम गोल काटता होगा। आपने तो यही सोचा था अब तक, अगर आपने नहीं पढ़ा ये पहले तो आपने यही सोचा होगा, मैं भी पहले यही सोचता था कि हमारा एकदम बीचों बीच सन है और सन के एकदम बीचों बीच से हमारा जो प्लैनेट है या फिर जो अर्थ है या फिर जितने भी प्लैनेट्स है वो ऐसे चक्कर काटते रहेंगे। लेकिन यहां पे जो केपलर भाई साहब है उन्होंने क्या बोला पहला लॉ के अकॉर्डिंग कि the orbit of a planet is an, क्या बोल रहा है, इज एन एलिप्स। ये वर्ड याद रखो, एलिप्स मतलब क्या होता है, ये जो लाइन आपको दिख रही है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एलिप्स बोलते हैं। ये जो लाइन आपको दिख रही है, ये गोल सी लाइन, ये जो लाइन आपको नजर आ रही है, ये क्या है दोस्तों, ये एक सर्कल नहीं है, ये अंडा शेप है। अंडा खाया है कभी, अंडा शेप, तो इसको एलिप्स बोलते हैं। तो मतलब उन्होंने बोला कि जो प्लैनेट का जो ऑर्बिट है, जो सन के चक्कर काटता है, ऑर्बिट मतलब ये जो लाइन दिख रही है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्बिट बोलते हैं। ऑर्बिट मतलब रास्ता, ये जो पाथ है, ये जो रास्ता है जो प्लैनेट सन के अकॉर्डिंगली चक्कर काट रहा है, वो कोई सर्कल नहीं है बल्कि क्या है, एलिप्स है, जिसका sun at one end of the foci, मतलब उसके रास्ते में आप देखोगे एक एंड के ऊपर तो आपको ये सन नजर आएगा, दिस इज योर सन, आपको सन नजर आएगा। तो ये उसने केपलर ने बोला। तो केपलर देखता होगा ना टेलीस्कोप से या फिर नजर देखता होगा कि यार ऐसा सीन है, कि यार हमको ऐसा लगता था कि यार हमारा अर्थ गोल गोल चक्कर काटता है, लेकिन उसने ऑब्जर्व किया with the help of telescope, उसको पता चला कि सर्कुलर नहीं है भैया, एलिप्स है, और वो सन उसके रास्ते में एक एंड पे हमेशा रहता है। मतलब सन कभी गायब नहीं होगा, सन हमेशा आपके सामने रहेगा, भले ही आपका रोटेशन क्यों ना होने दो। ये हो गया पहला, समझ में आ गया? ओके, अब बात करें केपलर के दूसरे लॉ की, केपलर्स सेकेंड लॉ। दूसरा लॉ क्या है भैया? केपलर्स के दूसरा लॉ क्या बोलता है, उसका डेफिनेशन अगर मैं बोलूं तो लाइन ज्वाइनिंग द प्लैनेट, मेरे को लिख लेने दो पहले, क्या बोलता है, the line joining the planet and sun. क्या बोल रहा है कि जो लाइन है जो प्लैनेट और सन को ज्वाइन करता है, ठीक है ना, क्या बोल रहा है, स्वीप्स इक्वल एरिया। क्या बोल रहा है, sweeps equal area in equal interval of time. देखो थोड़ा हैंडराइटिंग मेरा खराब आ रहा है क्योंकि यार देखो मेरे को व्हाइट बोर्ड की आदत थी, डिजिटल बोर्ड बहुत टफ होता है लिखने के लिए, लेकिन उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ जाएगा, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे पूरी कोशिश कर रहे हैं आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाने की। तो ये कंसेप्ट के ऊपर फोकस करो। मतलब हमारा केपलर्स का दूसरा लॉ क्या बोल रहा है भैया, ये बोल रहा है the line joining the planet and the sun sweeps equal area in equal interval of time. मतलब क्या बोल दिया उसने कि समझ लो कि जो लाइन है, ठीक है, अभी मैं सबसे पहले तो इसको मैं मिटा दूं, ठीक है, जो हमारा लाइन है इसको मैं मिटा दूं पहले, ये तकलीफ दे रहा है ना, सादा प्लेन कर देता हूं, ये हो गया प्लेन, ठीक है। अब ध्यान देना, उसने क्या बोला कि जो लाइन है, कौन सी लाइन, जो प्लैनेट, किसको, line joining planet and the sun, ये प्लैनेट है और ये सन है, तो समझ लो ये लाइन, ये लाइन हो गया, ठीक है। तो जो लाइन है प्लैनेट और सन को जो ज्वाइन करता है वो कवर कर रहा है। स्वीप्स मतलब क्या होना है, कवर करना, स्वीप्स मतलब कवर करना, equal area in equal interval of time, मतलब इन शॉर्ट कि जितना टाइम ये जो ए से लेके सन तक का जो डिस्टेंस होगा, ये एक पोजीशन है, ए से लेके यहां तक का, ये बी से लेके यहां तक का, तो ये जो पूरा एरिया है, ये जो नंबर वन लिखा हुआ है, ये पूरा एक कंप्लीट क्या हो गया, एरिया। वैसे ही दूसरा पोजीशन ले लो, सी से लेके ये सन का, ये पूरा एरिया डी तक का, तो मतलब इन शॉर्ट कि ये जो एरिया है और ये जो एरिया है दोनों सेम है। मतलब इन शॉर्ट हमने क्या बोल दिया कि जो लाइन ज्वाइन हो रहा है सन का और प्लैनेट का, वो कितना कवर कर रहा है, इक्वल एरिया कवर कर रहा है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम है। मतलब समझ लो ए से लेके वो बी तक जो पहुंचा जो डिस्टेंस, और सी से लेके जो डी तक पहुंचा, वो दोनों को जो कवर करने के लिए जो डिस्टेंस लगेगा वो सेम होगा, जो टाइम लगेगा वो सेम होगा। मतलब अपने अपने टाइम जोन के हिसाब से वो उतना ही डिस्टेंस कवर करेगा। लेकिन यहां पे फिगर देख के तो ऐसा लग रहा नहीं है, लेकिन फिर भी उसने क्या बोला कि हमारा ये जो एरिया है it is same as this area. मतलब इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो एरिया है कौन सा वाला, ए एस और ये बी, ए एस है ना, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो एरिया है कौन सा वाला एरिया, ए एस बी का जो एरिया है वो इक्वल होगा, कौन से एरिया से इक्वल होगा, इससे, यानी सी एस डी से होगा।
समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं कि केपलर्स का दूसरा लॉ उसने क्या बोला कि हम लोग अगर कोई भी लाइन को ज्वाइन करें सन से, समझ लो मैं यहां पे हूं, मेरा सन वहां पे, तो यहां से जो मेरा लाइन होगा, जो डिस्टेंस होगा, जो एरिया होगा, और कहीं और कोई पोजीशन है, मतलब पहले ए पे था मैं लेकिन अब बी पे आ गया, तो कहीं और पे ही पोजीशन है तो वो सेम रहेगा, सी पे भी आ गया तो भी वो डिस्टेंस कितना रहेगा, जो एरिया कवर करेगा वो सेम रहेगा, मतलब it covers equal area in equal interval of time. ये आपको याद रखना है, that is called as a Kepler second law. याद रहेगा, बहुत सिंपल है। अब आ जाते हैं केपलर्स का तीसरा नियम, बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल और बहुत ज्यादा मजेदार नियम। तीसरा जो नियम है वो है केपलर्स का तीसरा लॉ, केपलर्स थर्ड लॉ। क्या बोलता है भैया ये केपलर्स का तीसरा लॉ क्या बोलता है? केपलर्स भैया जो थे उन्होंने एक और लॉ निकाला। क्या लॉ निकाला बताता हूं, पहले इसको हम लोग मिटा देते हैं, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन है तो मिटा देता हूं। केपलर्स भैया जो थे उन्होंने बोला कि मेरा तीसरा लॉ भी है। तीसरा लॉ उनका क्या बोलता है, ये बोलता है केपलर्स का तीसरा लॉ कि जो square of the period of the revolution is inversely proportional, ठीक है ना, क्या बोलता है, the square of the period of the revolution is directly proportional to the cube of the mean distance of the planet. अब इसका मतलब क्या है बताऊंगा, लेकिन इसको पहले लिखने दो। क्या बोल रहा है, द स्क्वायर ऑफ, क्या बोल रहा है, ध्यान से देखना, ये डेफिनेशन आपको याद रखना, the square of period of revolution, shortcut तरीके से लिखूंगा मैं, period of revolution is directly proportional to the cube of the mean distance, ठीक है, cube of the mean distance of a planet, of planet from sun. ये हो गया डेफिनेशन टेक्स्ट बुक के हिसाब से, डेफिनेशन हो गया। अब यहां पे देखो, अब इसको समझो, डेफिनेशन तो हम करते रहेंगे ना, वो तो आप भी बाद में याद कर लोगे, लेकिन वो मुद्दा नहीं हमारा। मुद्दा क्या है ना, मुद्दा क्या है, मुद्दा क्या है, ये डेफिनेशन को समझो पहले। डेफिनेशन क्या बोलता है कि देखो ये है हमारा लॉ कि the square of period of revolution. तो हम समझ लो, मान लेते हैं कि जो पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन है, ठीक है ना, जो पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन है, इसको हम लोग क्या मान सकते हैं, हम मान लेते हैं कि आर जो होगा एक बेसिक एवरेज डिस्टेंस होगा। हम क्या मान लेते हैं कि जो आर है वो एक बेसिक क्या होगा, एवरेज डिस्टेंस होगा। नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? देखो मैं छोटा छोटा लिखने की कोशिश कर रहा हूं, हैंडराइटिंग थोड़ी खराब आ रही है, लेकिन थोड़ा समझो, ये समझने वाली बात है। कंसेप्ट आपको समझ गया तो याद तो आप बिल्कुल कर लोगे जाके घर पे आराम से, टेंशन लेने की बात नहीं। तो आर में क्या मान लेता हूं, एक एवरेज डिस्टेंस है। किसका एवरेज डिस्टेंस है कि हमारा जो रिवॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है ना, जो गोल गोल ये जो घूम रहा है ना जो प्लेनेट हमारा, तो आर क्या होगा, उसका एक एवरेज डिस्टेंस होगा। और हम मान लेते हैं कि जो टी होगा वो उसका टाइम पीरियड होगा, टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन, ठीक है, टी क्या हो गया, टाइम पीरियड होगा। तो अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन और लॉ, ये जो लॉ है उसके अकॉर्डिंगली हम लोग क्या बोल सकते हैं कि the square of the period of the revolution. तो हमने क्या मान लिया कि जो हमारा टाइम पीरियड है, मतलब टी स्क्वायर का देखो यहाँ पे स्क्वायर वर्ड यूज किया है ना, तो स्क्वायर मतलब टी का स्क्वायर, और ये बोला है इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो ये क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। किससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, हमारा जो क्यूब है मीन डिस्टेंस, तो मीन डिस्टेंस यानी एवरेज डिस्टेंस, हमने क्या माना आर, तो T square is directly proportional to R cube. और ये जो चीज है आपको याद रखना है, T square is directly proportional to R cube. अगर इसको आप याद रख लोगे तो कोई परेशानी आपको नहीं होगी। मतलब इन शॉर्ट कि जो हमारा प्लैनेट है, जो पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन है, कितना टाइम लगने वाला है, मतलब एक प्लैनेट को रिवॉल्व होने के लिए कितना टाइम होने लगने वाला है, वो क्या रहेगा, मेरा टाइम पीरियड रहेगा। तो टाइम पीरियड का स्क्वायर जो रहेगा वो किससे प्रोपोर्शनल रहेगा, जो एवरेज मीन डिस्टेंस है जो कवर कर रहा है उसके क्यूब के बराबर रहेगा। और ये जो फॉर्मूला है इसको आप याद रखोगे, इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, इसको ही हम लोग बोलते हैं केपलर्स का तीसरा law, that is T square is directly proportional to R cube. और यही T square directly proportional to R cube ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है हमारे आगे के किसमें, डेरिवेशंस में, न्यूमेरिकल्स में, जो हम लोग आगे के लेक्चर्स जब लेकर आएंगे तो उसमें हम लोग बात करेंगे और पढ़ाई करेंगे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। बहुत अच्छी तरीके से हम लोग इसको आगे आपको पढ़ाने वाले हैं। इसको हम लोग आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, अगर मैं इसको आपको सॉल्व कराने की कोशिश करूं, ठीक है, ठीक है, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं आगे जाके, क्या लिख सकते हैं, देखो ध्यान से, ये टी स्क्वायर इज क्या था, T square is directly proportional to R cube था। इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, T square upon R cube that will be equal to K, and ये के क्या है आपके लिए, कांस्टेंट है, ये आपको याद भी रखना है। तो हमेशा K is equal to T square upon R cube होता है, कांस्टेंट याद रखना। इसका यूज हम वैसे न्यूमेरिकल्स में करेंगे आगे जाके और डेरिवेशंस आएगा, लेकिन आपको चिंता नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि हमारा जो अगला लेक्चर आएगा लेक्चर नंबर 2, ये इससे भी ज्यादा बेहतरीन और मजेदार होगा। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और प्यार दिखाते रहना। तो इसी के साथ दोस्तों आज का लेक्चर मैं स्टॉप करता हूं। आज बहुत सारे टॉपिक्स वैसे भी आज हमने पढ़ लिए, न्यूटन्स क्या होता है वो पढ़ लिया, आ, मतलब न्यूटन्स के बारे में पढ़ लिया, न्यूटन्स ने क्या क्या चीजें बताई gravitation के बारे में, ग्रेविटी के बारे में, साथ ही में circular motion and centripetal force, and last but not the least जो कि केपलर्स के तीनों लॉ बहुत ब्यूटीफुल तरीके से एक्सप्लेन कर दिया। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा। तो चलो आज के लिए इतना ही, और ये जो भी चीज बोर्ड के ऊपर दिख रहा है इसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे और आपको फ्री में नोट्स प्रोवाइड करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसको ज्वाइन कर लो। ये जो लिखा हुआ चीजें हैं पूरा का पूरा पीडीएफ फॉर्म में आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल jrtutorials के ऊपर, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, टेंशन मत लेना। बस आपको टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन करना है, jrtutorials नाम है उसका, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जाओ, जाओ ज्वाइन कर लो, नोट्स आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही। आ, ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.